नमस्कार दोस्तों घरेलू नुसके चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को आज इस सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और सेयर कीजिए दोस्तों आज हम बात करेंगे ताड़ गोला फल के फायदों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों लीची की तरह दिखने वाला यह ताड़ गोला फल गर्मियों के दोरान भारत के टट्यक छेतरों में पाया जाता है अपने टंडी तासीर होने की वज़े से इसे आइस एपल भी कहते हैं मौसे में गर्मी बढ़ने की वज़े से आपको यह फल जरूर खाना चाहिए क्योंकि इससे सरी तरो ताजा हो जाता है और गर्मी से पैदा होने वाली अनेक बिमारियां दूर रहती है ताड़ गोले का जूस भी काफी लोक पिरिये है और जगे जगे पर इसे रिफ्रेसिंग ड्रिंक के रूप में बेचा जाता है ताड़ गोला में विटामिन B, आइरन पोटेशिम, जिंक, फासपोरस और केलसियम भारी मातरा में पाया जाता है जो की हमारे सरीर के लिए बेहत जरूरी है इसका स्वाद बिल्कुल ताजे नारिल की तरह होता है तो दोस्तों अगर इस गर्मी को बीट करना हो तो ताड़ गोले का फल खाना बिल्कुल न भूले तो आईए जान लेते हैं ताड़ गोला फल के फायदों के बारे में एसिडिटी दूर भगाए इस पल में जरूरी पोसक ततो होते हैं खास तोर पर विटामिन बी ट्वैल जिससे पेट की एसिडिटी ठीक हो जाती हैं इसके रस को कुछ दिनों तक पीएं और लाब उठाएं सरीर का ताप मान नियंतित रखे ये सरीर को ठंडा रखने में मदद करता हैं खास तोर पर गर्मियों में बी हाइडरेशन में मददगार सुबे इसका एक गिलास ताजा जूस पीने से सरीर से पानी की कमी दूर होती हैं दिन में एक या दो गिलास जूस जरूर पीएं एनरजी बढ़ाए इसमें हाई कैलोरी होने के नाते यह सरीर की एनरजी लेवल को तुरंथी बढ़ा देता है जिससे घर्मियों में ठकान का एसास नहीं होता महिलाओ में वाइट डिस्चार्ज को करे कम इसमें फास फोरस और केलसेम होने की वज़े से महिलाओ को अत्यदिक वाइट डिस्चार्ज की समस्य से मुक्ती भी मिलती है प्रेगनेंसी में जरूर खाएं प्रेगनेंट महिलाओ को अगर कब जिया पेट से सम्मंदित कोई भी परेशानी हो तो उन्हें इस फल को अपने डाइट में जरूर सामिल करना चाहिए फेस पेक भी बना सकते हैं दूप में निकलने की वज़े से चेहरे पलाल चक्तो भी यह ठीक करता है इसे बनाने के लिए सुध चंदन पावडर और ताड गोले का फल मिलाएं और चेहरे पर केवल एक परत लगाएं सूखने के बाद इसे धोलें इस पेक को सवेदन सील ताउचा पर लगाया जा सकता है लीवर की समस्या धूर करें इसमें हाई मात्रा में पोटेशम होता है जो लीवर को साप करता है और दूसी चीजों को निकालने में मदद करता है तो दोस्तो यह था आज का हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तुसे लाइक करें और जादे से जादे सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें